हाय एवरीवन, जय माता दी। आज है शारदीय navratri का पांचवा दिन। भगवती के स्कंद माता स्वरूप की उपासना शारदीय navratri की पंचमी तिथि पर विशेष रूप से की जाती है। देवी के इस स्वरूप की आराधना से जहां व्यक्ति की सत्कामनाएं पूर्ण होती हैं, वहीं उसके मोक्ष का मार्ग भी सुलभ हो जाता है। स्कंद कार्तिकेय की माता होने के कारण ही देवी के इस स्वरूप को स्कंद माता नाम मिला। काशीखंड, देवी पुराण और स्कंद पुराण में देवी का विराट वर्णन है। माँ स्कंद माता स्कंद कुमार भगवान कार्तिकेय की माँ है। माँ के स्वरूप की बात करें तो स्कंद माता की गोद में स्कंद देव गोद में बैठे हुए हैं। माँ स्कंद माता कमल के आसन पर विराजमान है, इस वजह से इन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है। माँ स्कंद माता को गौरी, माहेश्वरी, पार्वती एवं उमा नाम से भी जाना जाता है। माँ का वाहन सिंह है। मान्यता है कि माँ की उपासना करने से संतान की प्राप्ति होती है। माँ की उपासना से परम शांति और सुख का अनुभव होता है। माँ स्कंद माता को श्वेत यानी सफेद रंग अति प्रिय है। माँ को प्रसन्न करने के लिए पूजा में श्वेत रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। माँ स्कंद माता को केले का भोग अति प्रिय है। इसके अलावा माँ भगवती को आप खीर का प्रसाद भी अर्पित कर सकते हैं। या देवी सर्वभूतेषु मां स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र के जाप से मनोकामनाओं की पूर्ति होती है, शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो पांचवें नवरात्रे में दुर्गा सप्तशती का कौन सा अध्याय पढ़ना चाहिए तो जानते हैं। पांचवें नवरात्रे में दुर्गा सप्तशती का नौवां और दसवां अध्याय पढ़ने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो नौवां अध्याय पढ़ने से क्या फल मिलता है जानते हैं। नौवां अध्याय का पाठ संतान के लिए किया जाता है। पुत्र प्राप्ति के लिए या संतान से संबंधित किसी भी परेशानी के निवारण के लिए दुर्गा सप्तशती के नवम अध्याय का पाठ किया जाता है। इसके अलावा संतान की उन्नति प्रगति के लिए तथा किसी भी प्रकार की खोई हुई अमूल्य वस्तु प्राप्ति के लिए भी नौवें अध्याय का पाठ करना उत्तम होता है। यह आपकी हर मनोकामना पूर्ण करने में सहायक है। दसवां अध्याय, अगर संतान गलत रास्ते पर जा रही है तो ऐसी भटकी हुई संतान को सही रास्ते पर लाने के लिए दसवां अध्याय सर्वश्रेष्ठ है। अच्छे और योग्य पुत्र की कामना के साथ अगर दसवें अध्याय का पाठ किया जाए तो योग्य संतान की प्राप्ति होती है और प्राप्त संतान सही रास्ते पर चलती है। तो यह जानकारी विद्वान पंडितों और ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार दी जा रही है। इसे मानना ना मानना आप पर निर्भर करता है। तो वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय माता दी।